हेलो क्लास, तो जैसा कि आप जानते हैं हमारा थर्ड टॉपिक चल रहा था how do metals and non metals react. तो इसी पे हम आगे डिस्कस करते हैं कि जो मेटल हैं और नॉन मेटल हैं ये एक दूसरे के साथ में कैसे रिएक्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम ऊपर एक्टिविटी के अंदर देख चुके हैं, आपने रिएक्शन ऑफ मेटल और उनके नंबर ऑफ रिएजेंट्स के बारे में जाना। आगे क्या है, why do metals react in this manner. ये जो मेटल्स होते हैं ये इसी तरह इसी मैनर में जो है क्यों किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, तो इसे जानने के लिए हमें इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है जो कि आपने क्लास नाइन्थ के अंदर भी पढ़ी है उस पर हम ज़रा ध्यान देंगे। We have learn that the noble gases which have completely filled valency, यानी कि वो आपकी जो नोबल गैसेस जिनकी वैलेंसी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाती है आर लिटिल केमिकली एक्टिव, वो काफ़ी कम जो है केमिकली एक्टिव होते हैं। Therefore the explain the reactivity of the element. तो रिएक्टिविटी को एलिमेंट की हमें बताने के लिए ये इस बात पर ध्यान देना होगा कि उसकी जो वैलेंसी है वो पूरे तरीके से फिल है या फिर नहीं। तो इसी को जानने के लिए अब हम ध्यान देते हैं जो नोबल गैसेस हैं और कुछ जो हमारे मेटल्स और नॉन मेटल्स हैं इनको कंपेयर करते हुए हम देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो आपका यहाँ पर एक सोडियम मेटल होता है, सोडियम मेटल के अंदर क्या होता है, जो उसकी एम सेल होती है उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा और जो एल सेल है वो पूरी तरीके से अपने ऑक्टेट को कंप्लीट कर लेगी। और उसकी अगर यहाँ पर देखोगे आप तो जो के, के वाली शेल है, अगर मैं आपको यहाँ पर इसमें देखिए, यहाँ पर इसमें देखिए जो सोडियम है इसकी जो के वाली शेल है इसमें दो हैं, एल वाली शेल में एट हैं, तो ये कंप्लीट है, और जो आपकी एम वाली शेल है इसमें एक है। तो होगा क्या, ये जो एक इलेक्ट्रॉन है ये इसे डोनेट कर देगा। डोनेट किसको करेगा, जैसे हमारा सोडियम के साथ में यहाँ पर मान लीजिए क्लोराइड है, क्लोराइड को अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए ये वाला जो है यहाँ देखिए ये वाला, ये जो क्लोराइड है ये अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए इसको किसकी ज़रूरत है, इसको ज़रूरत है एक इलेक्ट्रॉन की। तो ये मिलेगा कहाँ से इसे इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन इसे मिलेगा आपके सोडियम के एटम से। एक तरफ तो जो मेटल्स होते हैं वो डोनेट करेंगे, जो नॉन मेटल्स हैं वो एक्सेप्ट करेंगे। तो ये बात ध्यान रखना है आपने कि जो आपके मेटल्स होते हैं वो तो इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर देंगे और जो नॉन मेटल्स हैं वो एक्सेप्ट कर लेंगे अपनी वैलेंसी को कंप्लीट करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए एक तरफ ये सोडियम है, इसने अपना इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया ठीक है, और ये जो इलेक्ट्रॉन है ये क्लोरीन के साथ में अटैच हो जाता है, तो हमारा NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड बन के तैयार हो जाता है। आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, अगर नहीं आई तो दोबारा से देखिए। यहाँ पे ये सोडियम है जिसके जो वैलेंसी है वो किस तरीके से है, 281, तो इसमें से 1 जो है इलेक्ट्रॉन हमारा निकल जाता है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन निकल के गया है ये कहाँ पर पहुँचेगा, 2877, सेवन के जो एक कमी है ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए, ये एक इलेक्ट्रॉन के आने के बाद में 288 क्लोरीन एनायन हो जाता है। तो आपका NaCl sodium के साथ में जो इलेक्ट्रॉन पहुंचेगा वो NaCl हमारा सोडियम क्लोराइड बना देगा, ठीक है। क्योंकि जो आपका सोडियम क्लोराइड होते हैं वो एक दूसरे के अपोजिट चार्जेस होते हैं, तो ये क्या काम करते हैं, एक दूसरे के साथ में इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करते हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से ये अपने जो है कंपाउंड्स बनाते हैं। और क्योंकि यहाँ पर जो है आयंस का चार्ज होता है, ठीक है, तो आयंस जो हैं वो एक्सचेंज होते हैं, एग्रीगेट होते हैं अपोजिट चार्ज के साथ में, तो इसीलिए इन्हें बोला जाता है आयोनिक कंपाउंड्स। एक और क्या है आपका जो मैग्नीशियम क्लोराइड है ये भी क्या है, एक आयोनिक कंपाउंड। अब यहाँ पर देखिए जो मैग-, मैग्नीशियम है यहाँ पर 282, तो ये जो आपके लास्ट वाले ये 2 हैं, ये वाला जो 2 है इसको यहाँ पर इसने लूज कर दिया, ठीक है, और ये किसको मिल जाएगा, ये दो क्लोरीन के एटम्स को मिल जाएगा, तो इसीलिए इसके साथ में दो क्लोरीन के एटम्स अटैच होंगे, ठीक है। आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, इसीलिए जो हमारा नेम होता है वो मैग्नीशियम क्लोराइड जो इस तरीके से लिखा जाता है, magnesium M G C L two. तो प्रॉपर्टी आयनिक कंपाउंड्स की क्या होती हैं, चलिए देख लेते हैं जना। मेल्टिंग और boiling point of ionic compounds. तो जो आपकी मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है आप देख सकते हैं इन सभी की काफ़ी हाई होती है। और देखिए फिजिकल नेचर कैसा होता है, सबसे पहले जो आयनिक कंपाउंड्स होते हैं ये ज़्यादातर सॉलिड होते हैं, ठीक है, सॉलिड एंड समवट हार्ड, कुछ हद तक हार्ड भी होते हैं because they have the strong force of attraction. Positive और नेगेटिव चार्ज होने की वजह से इनमें काफ़ी फोर्स, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। नेक्स्ट क्या है, the compounds are generally brittle, यानी कि अगर आप जो है इनके ऊपर हैमर के साथ में स्मैश करेंगे, हथौड़े के साथ में इनके ऊपर जो है स्मैश करेंगे तो ये टूट जाएंगे, ब्रिटल नेचर के होते हैं। These compounds are generally brittle and break into pieces when pressure is applied. Next है, अब इनका जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है ये काफ़ी हाई होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इन्हें काफ़ी ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है जो इनकी इंटर आयोनिक अट्रैक्शन जो बॉन्ड्स होते हैं उनको ब्रेक करने के लिए। अच्छा, सॉल्युबिलिटी की अगर बात करें तो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोवेलेंट जो कंपाउंड्स होते हैं जरे ये, ये जनरली सॉल्युबल होते हैं इन वाटर और इनसॉल्युबल होते हैं आपके केरोसिन, पेट्रोल वगैरह वगैरह के अंदर।
इसके बाद और क्या प्रॉपर्टी है, कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। जो कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है ये होता है इनका सॉल्यूशन बनाने के बाद में, क्योंकि ये, ये जो है चार्जों को लूज कर देते हैं। जो सॉल्यूशन होता है आयनिक कंपाउंड्स का वो कैसा होता है, in a water ions which can move opposite electrons when elect-, electrically is passed through the solution. Ionic compounds are solid state, do not conduct the electricity. क्योंकि ये सॉलिड स्टेट में होते हैं तो ये इनके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होगी। तो ध्यान रखना है आपने इस बात का कि जो आपके आयनिक कंपाउंड्स होते हैं ये कैसे होते हैं, जब सॉलिड स्टेट में होते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं करते, जबकि ये जब वाटर के अंदर सॉल्युबल कर दिए जाते हैं तो करंट को जो है वो अपने अंदर से पास होने देते हैं। आगे क्या है, जो आयनिक कंपाउंड्स होते हैं solid state do not conduct the electricity because the movement of ions is not possible due to rigid structure, but compounds conduct electricity in molten state. तो यहाँ पर वही बात आ गई कि जो ये लिक्विड स्टेट में होंगे तो जो है इलेक्ट्रॉन्स इस, इनके सॉल्यूशन के अंदर फ्लो करेगा तो इसमें से करंट पास होगा, अगर सॉलिड स्टेट में होंगे तो ये करंट पास नहीं करेंगे। This is possible in the molten state since the electrostatic force of attraction between the opposite charge ions are overcome due to the heat. तो आयंस जो होते हैं वो उनकी जो पावर होती है वो ओवरकम हो जाती है and the ions move freely in the conduct electricity. तो ये इस तरीके से आपके जो है मॉल्टन स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी को पास करते हैं, अदरवाइज सॉलिड स्टेट में नहीं करते। इसके बाद इन क्वेश्चंस को ज़रा सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक रहेगा हमारा अकरेंस ऑफ द मेटल। जो मेटल हैं ये हमें किस तरीके से देखने को मिलते हैं, और ज़्यादातर आपके जो मेटल्स होते हैं ये हमारे अर्थ के क्रस्ट के ऊपर होते हैं मेटल्स, और सी वाटर के अंदर होते हैं। कुछ सॉल्युबल होते हैं जैसे सोडियम क्लोराइड होता है, मैग्नीशियम क्लोराइड होते हैं। ये जो एलिमेंट्स होते हैं अर्थ के क्रस्ट में मिनरल्स की फॉर्म में मिलते हैं हमें। इनकी जो परसेंटेज होती है वो particular metal and the metal can be प्रोफे, इन्हें जो है एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है हमें, और जहाँ से इन्हें एक्सट्रैक्ट किया जाता है यानी कि इनकी जो रॉ फॉर्म होती है उन्हें बोला जाता है ओर्स। ओर्स का क्या मतलब है, इनके अंदर कुछ इम्प्योरिटीज़ होती हैं जिन्हें हमें रिमूव करना पड़ता है। तो एक्सट्रैक्शन ऑफ मटेरियल की, मेटल्स की अगर हम बात करें तो हमने देख, देखना पड़ेगा कि जो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी है कि ये किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, इसी के ऊपर जो है हमने इन्हें कैटेगराइज किया है। कुछ में से हमारे आपके जो हैं क्या बनेंगे, देखिए इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा हमारे कुछ आ जाएँगे, कुछ रिडक्शन के, reduction using the carbon, carbon का हम यूज़ करके रिडक्शन करेंगे, और कुछ जो है हमें डायरेक्ट नेटिव स्टेट में मिल जाते हैं, यानी कि हमें उनके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करनी पड़ती, वो प्योर स्टेट में ही हमें मिलते हैं। जैसे कि आपका, आपका जो सिल्वर और गोल्ड होता है ये हमें डायरेक्ट मिल जाते हैं।
और आपके जो कार्बन के साथ में रिएक्ट करते हैं वो आपके जिंक, आयरन, लेड, कॉपर, ये सारे होते हैं। कुछ हमारा इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा में देखना पड़ता है। देखिए for example gold, silver, platinum, copper are found in free state. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, ये वाली लाइन कि आपके कौन से जो एटम्स होते हैं वो फ्री स्टेट में आपको देखने को मिलते हैं। तो इसके बाद में है copper, silver are found in the combined state with the sulphur oxides. तो सल्फर के यहाँ पर ऑक्साइड्स बन रहे हैं हमारे, सल्फर ऑक्साइड्स, इस वर्ड पे ध्यान देना है, ठीक है। And the metals at the top of the activity sodium, potassium, calcium, तो पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और aluminium are also reactive that they are never found in the nature as a free. ये कभी भी फ्री स्टेट में हमें नहीं मिलेंगे। जो हमारे मिडिल एक्टिविटी के अंदर हैं ये हमें मॉडरेटली रिएक्टिव होते हैं और ये अर्थ की क्रस्ट में हमें ऑक्साइड की फॉर्म में मिलेंगे, सल्फाइड्स की फॉर्म में या फिर कार्बोनेट्स की फॉर्म में। ऑक्साइड से क्या मतलब है, अगर ये ऑक्सीजन के साथ में जो है रिएक्ट करते हैं तो ऑक्साइड बनाएंगे, सल्फर के साथ में करेंगे तो सल्फाइड बनाएंगे और कार्बन के साथ में रिएक्ट करेंगे तो कार्बोनेट्स बनाएंगे, ठीक है। तो अब हम देखते हैं आगे चल के कि ये इन्हें कैटेगराइज किस तरीके से किया हुआ है। अब ज़रा इस जो आपका फ्लो चार्ट है इस पे ध्यान से देखना कि जो हमारा और होता है ये हमारा रिएक्टिविटी के बेसिस पर हमने कैटेगराइज कर दिया है। जो मेटल्स होते हैं वो हमारे क्या होंगे, जो मेटल हमारे हाईली रिएक्टिव होते हैं, ठीक है, मेटल जो हमारे हाईली रिएक्टिव होते हैं, मेटल जो कि हमारे मीडियम रिएक्टिव होते हैं और जो मेटल हमारे लो रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। तो मेटल जो हमारे इस तरीके से होते हैं, इनमें क्या होता है, सबसे पहले जो है ये हमारा किया जाता है इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस का क्या मतलब होता है कि जो हमारे हाईली रिएक्टिव होंगे उनमें से केवल हम जो मॉल्टन स्टेट होती है उस उनके अंदर से करंट पास करेंगे और ये हमारे प्योर मेटल्स की फॉर्म में जो है हमारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो जो हमारे प्योर मेटल्स हमारे बनकर आएंगे ये हमारे एक्सट्रैक्ट होके हम हमको मिल जाएंगे। दूसरा है जो हमारे मीडियम जो हमारे रिएक्टिव होते हैं, रिएक्टिविटी जिनकी मीडियम होती है, ये हमारे कार्बोनेट्स के ओर होते हैं और सल्फाइड्स के ओर होंगे। तो कार्बोनेट्स के ओर और सल्फाइड के ओर से क्या मतलब है, अगर ये कार्बन के साथ में मिलकर कंबाइन करके कुछ बनाते हैं तो इन्हें का, कार्बोनेट ओर बोलेंगे और सल्फर के साथ में मिलकर बनाते हैं तो इन्हें सल्फाइड ओर्स बोलेंगे। अब इनको दोनों को अलग-अलग प्रोसेस के द्वारा अलग किया जाता है, या अगर आपके कार्बोनेट्स हैं तो इसमें कैल्सिनेशन की प्रोसेस यूज़ की जाती है और सल्फाइड हैं तो इनमें रोस्टिंग की प्रोसेस यूज़ की जाती है, ठीक है। ये प्रोसेस होती क्या है ये आगे आएंगे डिटेल से तो हम उन्हें भी डिस्कस कर लेंगे। फिर इन दोनों से क्या बनाए जाते हैं, आपके ऑक्साइड्स बनाए जाते हैं। किनके, मेटल के जो हैं हमारे ऑक्साइड्स बनाए जाएंगे। फिर उनका रिडक्शन किया जाएगा और फिर हमारा प्योरीफाई, प्योरीफिकेशन ऑफ मेटल्स हो जाएगा।
आगे तो चलिए देखते हैं <clears throat> मेटल्स ऑफ लो रिएक्टिव, जो कि हमारे काफ़ी लो रिएक्टिव होते हैं, उनके जो सल्फाइड ओर्स हैं उनको रोस्टिंग की जाएगी और फिर उनमें से मेटल्स हैं उन्हें निकाला जाएगा रिफिलिंग के द्वारा। ये कुछ स्टेप्स हमने देख लिए। अगर एनरिचमेंट ऑफ ओर्स की बात करें तो ores from the earth are usually contaminated with the large impurities, या तो वो सैंड में होते हैं, सॉइल में होते हैं, कुछ जिन्हें क्या बोला जाता है, गैग बोला जाता है। ये जो लाइन है ये आपसे क्वेश्चन के तौर पर पूछी जा सकती है, व्हाट इज़ गैग। तो आपने ध्यान रखना है कि गैग की डेफिनेशन क्या है, तो गैग का ध्यान रखना है आपने इस लाइन पर, ठीक है। आगे क्या है, the impurities must be removed from the prior of the extraction of the metals. This process is used for the removing of the gag. यानी कि ये जो प्रोसेस हैं हमने ऊपर पढ़ी हैं, ये सारे के सारे गैग को निकालने के लिए यूज़ की जाती हैं। या ये या तो फिजिकल डिफरेंस होते हैं आपके between the physical and chemical properties of the gangue and ores, different separation technique उनमें लगाई जाती है। अगर हम बात करें extraction of the metals low active series, अगर आपके लो एक्टिव सीरीज में से मेटल्स हैं तो उन्हें किस तरीके से निकाला जाता है, तो जो आपके लो एक्टिव मेटल्स होते हैं, these are the oxide metal can be reduce, इन्हें रिड्यूस किया जाएगा, पहले गर्म किया जाएगा, ठीक है, अकेले उन्हें गर्म किया जाएगा। सिनोबार जैसे हमारा जो आपका मरकरी और सल्फर, सल्फर का एक कॉम्बिनेशन होता है, इसे सिनोबार बोला जाता है, ओर ऑफ मरकरी, जिसमें से हम क्या करेंगे, जैसे ही इसे हीट करेंगे तो हमारा मरकरी ऑक्साइड बन जाएगा। यहाँ पे अगर आप रिएक्शन में ध्यान देंगे तो आपका मरकरी जो सल्फाइड है इसके साथ में ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब हम इसे गर्म करेंगे तो हमारा मरकरी ऑक्साइड बन जाएगा और सल्फर डाई ऑक्साइड बनकर अलग आ जाएगा। चलिए, तो गाइस जो हमारा मरकरी ऑक्साइड बन के आया था, इसको जब हम और ज़्यादा गर्म करेंगे तो इसमें से ऑक्सीजन हमारी अलग हो जाएगी और मरकरी हमारी बनकर तैयार हो जाएगी। इसी तरीके से जो हमारा कॉपर होता है उसे ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब हम हीट करेंगे तो कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा, सल्फर हमारा अलग हो जाएगा और जो हमारा कॉपर सल्फाइड था उसमें से हमारा सल्फर अलग हो जाएगा और कॉपर ऑक्साइड बन के अलग आ जाएगा। जो कॉपर ऑक्साइड है और कॉपर सल्फाइड है, जब हम इन्हें लगातार हीट करते रहेंगे तो कॉपर अलग हो जाएगा और सल्फर डाइऑक्साइड हमारा अलग हो जाएगा। एक्सट्रैक्ट, अब नेक्स्ट है हमारा टॉपिक, जब हम एक्सट्रैक्ट करते हैं मेटल्स को जो कि हमारे मॉडरेटली रिएक्टिव होते हैं, तो यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइंस आएंगी जिनका हमें ध्यान देना है।
तो ध्यान देने वाली जो लाइन्स हैं वो मैं पढ़ते देता हूँ। The metals of the middle reactivity series such as, जैसे हमारा आयरन हो गया, जिंक हो गया, लेड हो गया, कॉपर हो गया, ये मॉडरेटली रिएक्टिव होते हैं जो कि यूजुअली हमारे सल्फाइड या कार्बोनेट की फॉर्म में हमें देखने को मिलते हैं और इन्हें ऑब्टेन किया जाता है हमारा फ्रॉम इट्स ऑक्साइड्स, इनके ऑक्साइड, सल्फाइड्स या कार्बोनेट्स से हमें निकाला जाता है। और जो मेटल सल्फाइड होते हैं ये इन्हें कन्वर्ट किया जाता है मेटल ऑक्साइड्स के अंदर, क्योंकि हमने अभी देखा कि ऑक्साइड्स में से जो हमारा मेटल्स होता है उन्हें निकालना काफ़ी आसान होता है। तो सल्फाइड और है जो है पहले उन्हें ऑक्साइड के अंदर बदला जाएगा, जैसे ही हम उन्हें काफ़ी ज़्यादा एक्सेस जो है एयर की प्रेजेंस में स्ट्रांगली गर्म करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इस ये जो लाइन है इसमें ध्यान देना है आपने, ठीक है। यहाँ पर ये जो लाइन है इसे पढ़ लीजिएगा बहुत ही ध्यान से। और क्या है, इसी प्रोसेस को बोला जाता है रोस्टिंग, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा व्हाट इज़ रोस्टिंग, तो आप क्या बताएँगे रोस्टिंग में क्या होगा आपका कि, तो रोस्टिंग में जब आपका क्या किया जाता है, सल्फाइड ओर को कन्वर्ट किया जाता है ऑक्साइड्स में स्ट्रॉन्गली हीट करके in the presence of air, excess air, तो उसे क्या बोला जाएगा, रोस्टिंग बोला जाएगा। चलिए ठीक है, आगे क्या है, the carbonate ores are change into oxide by heating strongly in a limited air. तो अब है नेक्स्ट कैल्सिनेशन प्रोसेस। तो कैल्सिनेशन में क्या आएगा आपका, यहाँ पर जो है केवल इतना ही डिफरेंस है, कैल्सिनेशन में जो है हमारी एकदम लिमिटेड एयर होती है, ठीक है। तो और जहाँ पे एक्सेस एयर प्रेजेंट होगी वो क्या होगी, रोस्टिंग, और जहाँ पर आपकी एक लिमिटेड अमाउंट में एयर प्रेजेंट होगी वो क्या कहलाएगा हमारा, कैल्सिनेशन, ठीक है। तो इस बात का ध्यान देना है कि कैल्सिनेशन में और आपका रोस्टिंग में क्या फ़र्क है। तो कैल्सिनेशन एंड रोस्टिंग, चलिए, the chemical reaction that takes place during the roasting and calcination of the ores are shown in the figure. तो जैसे कि आप देख सकते हैं जिंक सल्फाइड है, ऑक्सीजन है, इन दोनों का क्या किया जा रहा है, जिंक ऑक्साइड बनाया जा रहा है, सल्फर डाइऑक्साइड बनाया जा रहा है। ये ऊपर वाली तो जो है ये है आपकी रोस्टिंग प्रोसेस, ठीक है। तो ये है आपकी रोस्टिंग और नीचे वाली क्या है, कैल्सिनेशन। तो ध्यान रखना है आपने दोनों में कि जो आपका जिंक कार्बोनेट होता है उन्हें हीट किया जाएगा मॉडरेट और एयर के साथ में। The metal oxide that reduce the correspondence of the metal by using the reducing agent such as carbon. कुछ में जो है आपका रिड्यूसिंग एजेंट का यूज़ किया जाता है, जैसे आपने एक्स्ट्रा कार्बन डाल देते हैं, जिंक ऑक्साइड हीट, जिंक ऑक्साइड को <clears throat> आपका कार्बन के प्रेजेंस में हीट किया जाता है, ठीक है।
तो इसमें से जिंक एक अलग हो जाएगा और कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो आपकी अलग हो जाएगी। इसी प्रोसेस में हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक्सप्लेन हो जाती हैं, जो आपको याद होगा फर्स्ट चैप्टर के अंदर। तो मेटल जो है हमारे कंपाउंड्स, इन्हें क्या बोला जाता है, रिडक्शन प्रोसेस के द्वारा निकाल लिया जाता है। बिसाइड यूजिंग दी कार्बन, जो इसे हम कोक भी बोलते हैं, रिड्यूस दी मेटल ऑक्साइड, वो रिड्यूस कर देती है मेटल ऑक्साइड को। यहाँ पर रिड्यूस का क्या मतलब है, <clears throat> रिड्यूस का क्या मतलब है आपका, ऑक्सीजन जो है वहाँ से निकल जाएगा। And the sometime displacement reaction can be takes, can also be use the highly reactive metals, जैसे कि हमारा sodium, calcium, aluminium are use the reducing method agent, यानी कि रिड्यूसिंग एजेंट का यूज़ करते हैं, because they can be displace metals at the low reactive for their compounds. क्योंकि ये लो रिएक्टिव मेटल्स को जो है अपने हाईली रिएक्टिव मेटल जो होता है लो रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर देता है। जैसे कि आप देख सकते हो मैग्नीशियम जो ऑक्साइड है, यहाँ पर जो एल्यूमिनियम है वो मैग्नीशियम के मुकाबले ज़्यादा रिएक्टिव है, तो इसने क्या किया है, मैग्नीशियम को अलग कर दिया है और एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है यहाँ पर और बना लिया है। तो इसी जो प्रोसेस है इसे हम क्या कह सकते हैं कि ये जो है आपका डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन यहाँ पर हुई है। अब ये जो रिएक्शन होती है आपकी, ये काफ़ी ज़्यादा एक्सोथर्मिक होती है। एक्सोथर्मिक का क्या मतलब होता है, ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइए एक्सोथर्मिक से आप क्या समझ रहे हैं, ठीक है। The amount of the heat evolve is so large that produce the molten the molten state, यानी कि इतनी ज़्यादा अमाउंट में हीट आपकी प्रोड्यूस होती है, जो आपके मेटल्स होते हैं वो भी पिघल जाते हैं। जैसे कि जो आपका आयरन ऑक्साइड होता है, जो आयरन थर्ड ऑक्साइड होता है, जब हम उसे एल्यूमिनियम के साथ में यूज़ करते हैं।